हाय एवरीवन, तो हम बैंक रिकंसिलिएशन चैप्टर कर रहे थे और इस चैप्टर में हमने फर्स्ट मेथड यानी कि cash book से पासबुक पर जाना सीख लिया था, जिसमें cash book का बैलेंस फेवरेबल था। आज हम करेंगे cash book से पासबुक पर ही जाएंगे बट अनफेवरेबल बैलेंस यानी कि cash book का बैलेंस जो होगा वो नेगेटिव होगा। तो स्टार्ट करते हैं। तो अब इस मेथड को समझने के लिए मैंने एक क्वेश्चन लिया है जो कि क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है टी एस ग्रेवाल से, जिसकी पिक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी और आपके स्क्रीन पर भी डिस्प्ले हो जाएगा। इसमें मेरा मेन मकसद है कि आपको उसका कंसेप्ट समझ आए। देखिए ये क्वेश्चन है जहाँ पे आपको cash book से पासबुक पर जाना है और cash book का बैलेंस जो given होगा वो given होगा अनफेवरेबल। अनफेवरेबल मतलब देखिए, फेवरेबल मतलब क्या होता है कि आपके पास पैसा रखा है, यानी कि जिसे हम डेबिट कहते हैं cash book में, और क्रेडिट किसको कहते हैं, जब पैसा निकल जाता है, यानी कि पैसा ओवर ड्रॉ कर रखा है आपने, ज़्यादा निकाल रखा है। हमारे फ़ोन में भी ऐसा होता है ना कि हम कई बार फ़ोन में लोन ले लेते हैं तो हमारा पैसा क्या होता है, एक्सेस निकल जाता है, तो वो नेगेटिव शो करता है, राइट। सेम यही चीज़ इसमें कि आपने अपने बैंक से ज़्यादा पैसा विड्रॉ कर लिया तो आपकी cash book जो शो हो रही है वो नेगेटिव हो रही है, जिसे हम credit balance बोलते हैं, ठीक है। अब इसको स्टार्ट करने के लिए हम क्या करेंगे, जो मैंने ट्रिक आपको सिखाई है कि जब भी आप क्वेश्चन करोगे तो पेज के कॉर्नर पर लिख लेंगे। हम क्या लिख लेंगे कि हम cash book से कहाँ जा रहे हैं, पासबुक पर। अगर हम पासबुक से cash book पर जा रहे होते तो हम पासबुक से cash book लिखते, लेकिन हम cash book से कहाँ जा रहे हैं, पासबुक पे जा रहे हैं। तो आप अपने पेज पर जहाँ पे भी आप क्वेश्चन करोगे वहाँ पे कॉर्नर पे ये लिख लीजिए, ठीक है। उसके बाद अब हम स्टार्ट करते हैं, देखना कितना ईजी लगेगा। ओके, देखो हमें क्वेश्चन में क्या given है, cash book showed a credit balance of rupees ten thousand five hundred. Cash book का जो बैलेंस शो हो रहा है वो टेन थाउजेंड फाइव हंड्रेड हो रहा है and that is credit balance, मतलब आपने ज़्यादा पैसा निकाल रखा है, तो ये अमाउंट जो आएगा वो नेगेटिव साइड आएगा, यानी कि हमने ओवर ड्रॉ कर रखा है, राइट। हम लिखेंगे क्या, balance as per cash book, ठीक है, ये लिखेंगे और इसका मतलब क्या होता है, अनफेवरेबल बैलेंस, राइट। अब हमें जो ट्रांजैक्शंस given है, देखिए सबसे पहली ट्रांजैक्शन given है इस क्वेश्चन में, a cheque of rupees five forty issued to Mohan has not been presented for payment. आपने एक चेक मोहन को इशू किया, इशू मतलब आपने उसके नाम पर काट दिया, माइनस आपके cash book में से ये पैसा आपने दिखाया कि हमने पेमेंट कर दी मोहन को, कितने की, फाइव फोर्टी की, ओके। लेकिन पासबुक में से अभी तक इसे प्रेजेंट यानी कि आपके बैंक में से इसे अभी तक डिडक्ट नहीं किया, बैंक ने अभी इसे इशू नहीं किया, बैंक में से पैसा अभी भी नहीं कटा। तो जब नहीं कटा तो इसका मतलब क्या होगा, आपने अपनी cash book में पेमेंट दिखाई, बैलेंस में माइनस कर दिया, cash book में पेमेंट नहीं हुई तो cash book का बैलेंस क्या है, प्लस में है, यानी कि ज़्यादा दिख रहा है फाइव फोर्टी से। अब किसमें? पासबुक में, ठीक है। तो हमें किसकी तरफ सोच के चलना है? पासबुक की तरफ। अब cash book में हमने कम दिखा दिया लेकिन पासबुक में ज़्यादा दिख रहा है, तो हमें पासबुक की तरफ सोचना है। तो हम क्या करेंगे, पासबुक में ज़्यादा है ना, प्लस करेंगे, यानी कि cash book को पासबुक तक ले जाने के लिए हम क्या करेंगे, उस अमाउंट को प्लस कर देंगे। तो जो 540 होगा वो क्या हो जाएगा, प्लस में आ जाएगा। नरेशन वही लिखी जाएगी, cheque issued but not presented for payment, ठीक है। आप पूरा लिखिएगा, मैं आपको शॉर्ट फॉर्म में लिखवा रही हूँ क्योंकि मुझे क्वेश्चन समझाना है यहाँ आपको। सेकेंड ट्रांजैक्शन क्या है, a post dated cheque for rupees hundred has been debited in the cash, uh, has been debited in the bank column of the cash book. यानी कि पोस्ट डेटेड चेक क्या होता है, सबसे पहले पोस्ट डेटेड चेक होता है कि आज अगर सपोज कीजिए फर्स्ट ऑफ जुलाई है, ठीक है, और पोस्ट डेटेड चेक का मतलब हुआ उस चेक पर जो डेट लिखी है वो फिफ्थ ऑफ जुलाई लिखी है। इसका क्या मतलब है कि हम cash book में तो इसकी एंट्री कर सकते हैं लेकिन बैंक में हम तब तक नहीं भेज सकते जब तक कि वो डेट ना आ जाए। यानी कि अगर आपके चेक में एक हफ्ते बाद की डेट डल रखी है तो आप बैंक में एक हफ्ते बाद ही उस चेक को डाल सकते हो, उससे पहले नहीं डाल सकते, ना तो उससे पेमेंट कर सकते हो ना ही वो आपके बैंक में जमा हो सकता है पैसा। तो उसे हम पोस्ट डेटेड चेक कहते हैं जिस पर आगे की डेट डली होती है। अब इसमें क्या किया गया है, एक पोस्ट डेटेड चेक था हंड्रेड रुपीज़ का, ओके, आपने अपने bank column of the cash book, cash book में उसको प्लस कर लिया, डेबिट कर दिया cash book में, यानी कि cash book में आपने उसको दिखा दिया कि हमारे पास सौ रुपये आए हैं, but under a no circumstances was it possible to present it. हमारे पास कोई भी ऐसी कंडीशन नहीं है कि भाई हम उसे बैंक में ले जा सके क्योंकि अभी तक डेट ही नहीं आई है। बैंक का बैलेंस क्या, बैंक में वो चेक जमा हुआ नहीं हुआ, तो बैंक का जो बैलेंस होगा वो कम शो हो रहा होगा और cash book का बैलेंस सौ रुपये से ज़्यादा हो रहा होगा। तो हमें cash book से कहाँ जाना है, पासबुक पे। cash book ज़्यादा शो हो रही है, पासबुक कम हो रही है, तो हम पासबुक पे जाने के लिए उसको क्या करेंगे, माइनस, क्योंकि पासबुक में अभी तक वो पैसा जमा नहीं हुआ। नरेशन में हम वही लिख देंगे post dated cheque not credited, ठीक है। अब थर्ड, थर्ड में है four cheques of rupees twelve hundred sent to bank have not been collected so far. बहुत सिंपल है, आपने कोई चार चेक थे जिनका टोटल अमाउंट ट्वेल्व हंड्रेड बन रहा था, अभी तक वो बैंक में प्लस नहीं हुए, लेकिन आपने अपनी cash book में उसको प्लस दिखा दिया कि हमारे पास बारह सौ रुपये आए हैं, लेकिन बैंक ने अभी तक उसको प्लस नहीं किया। बैंक ने नहीं किया, बैंक का बैलेंस कम शो हो रहा है, हम क्या करेंगे, उस अमाउंट को डिडक्ट कर देंगे, यानी कि cash book में से उस अमाउंट को डिडक्ट करेंगे ताकि वो किससे मैच हो सके, पासबुक से, राइट। तो इसमें नरेशन वही लिखेंगे कि चेक, क्या लिखेंगे, चेक नॉट कलेक्टेड येट, ठीक है, अब इसके साथ ही एंट्री गिवन है कि a cheque of rupees four hundred deposited in the bank has been dishonoured. आपने चार सौ रुपये का चेक बैंक में जमा कराया जो कि डिसऑनर्ड हो गया, यानी कि बैंक ने उसको रिजेक्ट कर दिया। अब इस केस में क्या होगा, जब आपने बैंक में चेक भेजा, आपने अपनी cash book को प्लस में दिखा दिया कि भाई हमारे पास चार सौ रुपये आए हैं, बैंक ने रिजेक्ट कर दिया, बैंक ने कहा कोई चार सौ रुपये नहीं आए, बैंक का बैलेंस कम शो हो रहा होगा और आपकी cash book का ज़्यादा। हमें cash book को पासबुक पे लेके जाना है, हम क्या करेंगे, डिडक्ट करेंगे। तो इसी में लिखेंगे चेक डिसऑनर्ड, ठीक है, यानी कि चेक डिपॉजिटेड एंड डिसऑनर्ड आप पूरा लिखिएगा। उसके बाद है fourth transaction. As per instruction the bank paid rupees fifty as fire insurance premium but the entry has not been made in cash book. Of course bank payment कर रहा है, हमें कैसे पता चलेगा जब तक कि हमारे पास स्टेटमेंट नहीं आएगी। बैंक ने पेमेंट कर दिया फिफ्टी रुपीज़ का, किस चीज़ का, इंश्योरेंस प्रीमियम का, हमें नहीं पता। तो हमारे पासबुक में से बैंक ने पेमेंट करी, माइनस कर दिया, लेकिन cash book में अभी इसके बारे में कोई जिक्र नहीं है। तो बैंक ने माइनस कर दिया ना, हमारे cash book में हमें नहीं पता था, तो cash book का ज़्यादा शो हो रहा होगा और बैंक का कम शो हो रहा होगा, क्योंकि बैंक पेमेंट कर चुका है। तो हम भी उसको क्या करेंगे, डिडक्ट करेंगे, क्योंकि हमें पासबुक ने जो करा है वही सोचकर चलना है। तो हम फिफ्टी रुपीज़ डिडक्ट यानी कि माइनस साइड में लिखेंगे, और क्या लिखेंगे यहाँ पे, fire insurance premium directly paid by bank. आप फुल नरेशन लिखना, मुझे क्वेश्चन आपको समझाना है तो मैं शॉर्ट फॉर्म में लिख रही हूँ, ठीक है। इसके बाद है fifth transaction, there was a debit in the passbook, there was a debit in the passbook of rupees fifteen in respect of a bank charges. Bank charges क्या होते हैं, बैंक हमारे अकाउंट में से पैसे काट लेता है, ठीक है। किस चीज़ के, कोई भी बैंक हमारे लिए ये काम कर रहा है, डायरेक्टली बैंक हमारे लिए काम कर रहा है, तो बैंक उसके पैसे भी काटता है। अब अगर बैंक ने चार्जेस काटे हैं, देखिए बैंक चार्जेस अगर बैंक ने काटे तो बैंक का बैलेंस जो होगा वो नेगेटिव शो रहा होगा। cash book में तो हमारे को पता है ज़्यादा है, लेकिन बैंक तो पैसे कम कर चुका है, क्यों, अपने चार्जेस के। तो बैंक में से माइनस हो रखा है ना, हमें cash book को लेके जाना है पासबुक तक, तो हम क्या करेंगे, पासबुक में माइनस किया, हम इधर भी उसे माइनस करेंगे, कितने, फिफ्टीन रुपीज़, ठीक है। यानी कि हमें अपनी cash book को किससे मैच करना है, पासबुक से। cash book में माइनस नहीं हो रखा, लेकिन पासबुक में माइनस है। मैच करने के लिए हम क्या करेंगे, cash book में से भी उस चीज़ को माइनस कर देंगे, राइट। इसके बाद है credit of rupees twenty five for interest on current account but no record exist in the cash book. वही सेम चीज़ है कि बैंक ने इंटरेस्ट क्रेडिट कर दिया। इंटरेस्ट क्रेडिट करने का मतलब बैंक ने उस चीज़ को प्लस कर दिया। बैंक की नज़रिए में क्रेडिट मतलब प्लस होता है और डेबिट मतलब माइनस होता है, ठीक है। अब बैंक ने इंटरेस्ट हमें दिया, तो जब बैंक ने इंटरेस्ट दिया तो बैंक ने इंटरेस्ट पासबुक में पच्चीस रुपये बढ़े हुए नज़र आ रहे, cash book में उसकी एंट्री नहीं। अब एंट्री नहीं है तो करनी तो पड़ेगी cash book में, तो हम ट्वेंटी फाइव रुपीज़ प्लस कर देंगे, किस नाम से, बैंक इंटरेस्ट नाम से, ठीक है। इसके बाद है next entry, cheque of rupees five thousand dated fifteenth April issued to MN company was dishonored being post dated. It was also not recorded in the books of account yet. देखिए हमारी BRS जो बन रही है वो एज ऑन थर्टी फर्स्ट मार्च तक बन रही है। ईयर कोई सा भी हो सकता है, ठीक है, सेवनटीन, एटीन, नाइनटीन। अब ये जो एंट्री है ये फिफ्टींथ अप्रैल टू थाउजेंड एटीन की है, तो हमारा ईयर भी कौन सा हुआ, एटीन हुआ, ठीक है। तो एटीन को इकतीस मार्च को हम BRS बना रहे हैं। कोई पोस्ट डेटेड चेक था जो बैंक ने ऑफकोर्स डिसऑनर करेगा ही, क्योंकि अभी एक्सेप्ट कर ही नहीं सकता, लेकिन उसकी आपने एंट्री cash book में भी नहीं करी। cash book में उसका कोई इफेक्ट आया एंट्री का? नहीं आया, यानी कि ना तो आपने उस चेक को प्लस किया ना ही माइनस किया cash book में, क्योंकि आपने एंट्री नहीं करी। पासबुक में क्या फ़र्क आया? पासबुक में प-, अ, बैंक ने क्या उस चीज़ को प्लस किया? नहीं किया। क्या माइनस किया? नहीं किया। बैंक ने सीधा रिजेक्ट कर दिया कि भाई ये तो पोस्ट डेटेड चेक है, नहीं चाहिए, ठीक है। तो क्या इसकी एंट्री होगी? बिल्कुल नहीं होगी, क्योंकि ना तो हमने cash book में करी और ना ही पासबुक में, तो इसकी कोई भी एंट्री नहीं की जाएगी। अब इस केस में कोई एंट्री नहीं की जाएगी। अब हम इसकी टोटलिंग करेंगे। देखिए टोटलिंग करने के लिए कौन सी साइड ज़्यादा है, ये साइड ज़्यादा लग रही है, कितने से? देखिए पहले सबसे पहले इसका टोटल करते हैं। Five hundred, six hundred, ten thousand six hundred plus eleven thousand seven hundred, four sixty five, तो ये आ गया twelve thousand and one sixty five, right, ठीक है, इलेवन, ठीक है, ये आ गया twelve thousand one sixty five और इस तरफ का जो आ रहा है वो आ रहा है फाइव सिक्सटी फाइव। एक मिनट, इधर का करते हैं, पाँच छः सात आठ, ये आ रहा है ये, यानी कि ये पाँच सौ, छः सौ और सात सौ, आठ सौ, ठीक है। तो ये आ रहा था twelve thousand two sixty five और इधर का आ रहा था फाइव सिक्सटी फाइव। जब इसमें से माइनस करेंगे तो आ जाएगा इलेवन थाउजेंड सेवन हंड्रेड।
कई बार ना जल्दी जल्दी करते करते गलती हो जाती है, बट आपको एग्जाम में ये गलती नहीं करनी बिल्कुल भी, ठीक है। तो 11,700 आ रहा है, हम यहाँ पे बैलेंसिंग करने के लिए जितना टोटल आ रहा है वो लिख देंगे, दैट इज़ 12,265। और जो डिफरेंस है वो जो भी साइड कम है वहाँ लिखा जाएगा। और यहाँ पे हम क्या लिखेंगे, बैलेंस एज पर पासबुक, यानी कि पासबुक के हिसाब से कितने का डिफरेंस आ रहा था, 11,700 का, यानी कि 11,700 हमारे पासबुक में शो हो रहे होंगे, जो कि अब हमने मैच कर दिए। तो ये था एक क्वेश्चन जिसमें हमने cash book से पासबुक पर गए और एक सिंपल तरीके से मैंने कोशिश करी है कि आपको मैं समझा सकूं। अगर आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई है तो लाइक शेयर एंड कमेंट ज़रूर करना, और इंस्टा पर मेरे साथ आप आ, कोई भी क्वेरीज है आप शेयर कर सकते हैं, यूट्यूब पे कमेंट के थ्रू कर सकते हैं, और अगर कोई भी डाउट है तो ज़रूर पूछ लेना, डोंट वरी, ठीक है। तो बस आज के लिए इतना ही, नेक्स्ट वीडियो में नया टॉपिक करेंगे।